कर नमस्कार मेरे पैयरे बच्चो बच्चो और आज हमारा चैप्त्र नंबर फोर्ग यानी कि तो आज कि क्या करेंगे दिए नम पर जिसका नाम कorous इसके बारी में पढहेंगे ऑरएक क्या होता है और वाग कौन कौन से होते हैं और वाग क्या काम करते हैं और और वाग कियों मिलाते हैं यह सारी चीज़ों के बारे माज हमें study करेंगे इससे पहले आप लोग हमारे तीन चप्टर कर चुके हैं अगर आपने अभी तर नहीं किये हैं तो आप पहले हमारी में जाए और चप्र नमबर 3 तक क्हों क्यों क्यूंकि हर एक चप्टर नाकर ? एक दूसरे चप्टर से लिंक होता है इसली जबतक आप पुराणे चप्टर को और क्लिढ करेंगे तब तक आपको आनगे यू चीजे हक 1973 जुब्ह इससे दिए आप कह छरेई रहे हैं तो अभी हम लोग देखते हैं कि आप लोगा को आज क्या क्या परहना है तो सबस्ऱ पहले बटा अगर बात करें तो यहां पर क्थेशण आता है कि फटलाइज़ याणी कि परिभाशिया में थेर। अ करना है इना कि उर्विड़ाइजर को एक बढर सपनाए इस ज्वर्फ पढ़ने वाले पूरेजर को क्या है तो देखेंगे को भूमिक भूमिक और औरकति बढर्स१ी बढ़ाने कारखावनों में तयार किया आता है ठीक है बड़ा एवं एवं इनमें एक या एक से अधिक पोश्यक्टत उपस्तित रहते हैं और रख कहलाते हैं जैसे यूरिया जैसे अमोनियम सल्फेट जैसे डिये पी यह एक्जाम्पल है अब आप से पूछा गया है कि फटलाइजर क्या है तो आप से कहा जा रहा कि ऐसे अकार्वनिक या ऐसे रसाइन जिनको फेक्ट्री में तैयार किया आता है एवं वो खेत को पोश्यक्त प्रदान करते हैं यह हम यह कहें कि इनमें एक या एक सदिक पोश्यक्त हो सकते हैं इन्हें फर्टलाइजर कहा जाता है यसी यूडिया हो गया अमोनियम सल्फेट हो गया डिये पी हो गया एसेस्पी हो गया पहुत सारे ईवं इसे यहां पर देखते हैं घूब सब्स्टेंस ऐसे सब्स्टेन्स विच आर्टीटीकूरे रिप्रेड़ किया गया है इन फैक्ट्रीश विटा कहा पर प्र प्रेड़ किया है फैक्ट्री अंदर टो इन्क्रीज दा फट्लिटी ऑफ द बड़ा और मोर न्यूक्टेंट नियुक्त यहां पर देखने को मिलेंगे अब यहां पर समझ यहां पर क्या क्या गया है एक कुश्चन आप एक वार एक्जामेट पुछा लिया है कि फटलाइज़ों का class education की लिए आप संजएंगे फटलाइजर होते हैं उसको फॉर पाइटमेंट वाइड किया आता है किन्स बटा क्या है nitrogenous fertilizer यह nitrogen containing fertilizer phosphatic fertilizer यह पोस्परास containing fertilizer पहले कि आहां फोस्परास इसको गुमा के लगना यहां इसको पूटास को पहले नमर पर पूटास कंटैनिंग फटलाइजर ठीक है आंगे जो की विटा शरी यह विटा हम कहें कंपॉंड कॉंप्लेक्स या जट्र और ठीक है अभी आपको समझ में नहीं आया होगा यहां पर समझेगा मैं आपको बहु समझने वाले हैं उनको अच्छे समझो अगर कहीं कोई डाउट होता है तो आप मुझे बता लें यहां पर पूछा गया है आपको फटलाइजर का क्लास्विके संदिया है तो सबसे पहले बाप करेंगे फटलाइजर क्या होते हैं तो आपको बने अभी बताया ऐसे रफाइ जिनको फेक्टरी में प्रिपेर चीया रहा है और अगर इनकों खेत में डालते हैं तो एक खेत की फर्टलिटी पावर को इंक्रीज करते हैं अब जब सारे होते हैं लेकिंग चार गुर्पों में डवाइड किया गया है सबसे पहला नाइटूस ना फटलाइजर यानिकि ऐ इस पौटासिक फटलाइजर इने क्या पाए जाता है इनbsp ओँडा हमारा क्या है या मट्टैक्स इजटर लेज़ा इसी फटलाइजर जिन्में बिटा प्राइमरी नूट्रेंट्स मेंसे यानि कि बिटा हम पाए जाते हैं तो इसको कॉंप्लेक्स पड़िजर के नाम से जाना जाता है इतनी सी बात समय में आई कि नहीं कि एक पर बताता है मैंने क्या बुला कि फटलाइजर जो होते हैं सबसे पहला नाइट्रूजन फटलाइजर फॉस्पेटिक फटलाइजर और चौथा बच्टा वह हमारा है क्या कहेंगे अगर कोई फटलाइजर है उसमें नाइट्रूजन पाइजा रहा है तो इसको नाइट्रूजन फटलाइजर कहा जाएगा अगर कोई फटलाइजर है उसमें फटैasih currently थे वन देञे हैं । तब उसको हम क्या कहेंगे, complex fertilizer के नाम से जानेंगे, ठीके बच्चे, अब भी कुछ चीजे समझ में आएंगे, कुछ हम लोग next slide में देखते हैं, कुछ चीजे यहां पर clear हो जाएंगे, जैसे यह क्या लखा है, यह लखा पहला nitrogenous fertilizer, अब देखेंगे इस तरहे की बोरी यूरि यूरिया के बाद लिखा हुआ है, 46% N, देख बड़ा आपको देख पा रहा होगा, 46% N, मतलब यह एक पैकेट है, जिसमें fertilizer आया है, इसको company ने विटा इसको बनाया है, इस fertilizer का जो बेट है वो 50 kg है, यहां पर लिखा हुआ है, यह fertilizer है, इसका नाम यूरिया है, और इसमें 46 नाइट्रोजन है, इसमें जितना भी content, जितना भी बजन है, उसका 46% विटा क्या है, इसमें यूरिया content यहां पर पाया जाएगा, इस पीसी बास कमझ में आई कि रहे हैं, तो इस तरीके से यह कह रहे हैं, कि यह जो आपके सामने को यह packet रखिया गया और आपसे कोई कुछ यह कैसा fertilizer है, तो आप कहोगे यह nitrogenous fertilizer है, यह यह किसे अन है, अच्या कैसे तता किया है? इस fertilizer को मैं अपलाई करता हूँ, तो मिट्टी में डालने के बाद हमें कहां करेंगा, nitrogen प्रोवाइड करवाएगा, तो मैं कह सकता हो, यह nitrogenous fertilizer है, बात समझे हैं बच्चों, देए क्या लिखा हुआ है बे और गडिनमें नाइकर र्भक कहला ते से नाइकर पाया है जी कि झेल्टार धया से यूर्टीें पहुत ये अाय इक अरगो घटे sleep in हो गया और इसे कई सबमें इस फट्राइजर में ऑगा को होता है वोंच से नाइट्रोजन में धेकल के लखा हुआ है नाइट्रोजन फीतलिजन गूल तो यह नाइट्रोजनस पडॉशन बोल दो एक ही बात है अिन विस नाइट्रोजन ons स्वांद ucky ऑल नाइक्रल्जन इसह प्तॉछ फैलाइजर और nitrogenous fertilizer अब बिटा मुझे लग रहा है कि आपको यह वाला concept विल्कुल अच्छे समझ में आया होगा कि कोई भी ऐसा पैकेट कोई भी ऐसा fertilizer जिसमें अगर nitrogen पाया जाएगा तो उसको आपको यह तो बता दिया कि आपको यह तो बता दिया कि ऐसे फटलाइजर में नाइट्रोजन पाया जाएगा यह तो पाया तो जाता है लिकि कि इसमें पाया जाता है इसको बहुत इंपोट्डेंट कुछें कि आपको चार तीन या दो पूछेंगा आपको किनी 5 नाम देने हैं और उन में पाई जाने बाई नाइट्रोजन की परसेंटेज मात्रा को यहां पर सो करना है ठीक है तो देखेंगे हम लोग फटलाइजर के नाम क्या है तो यूरिय बहुत इंपर हैं 46 परसेंट नाइट्रोजन ए इसको याद रखना पड़े गा इसके बाद दूसरा कोई तरीका इसका नहीं है ठीक बढ़ाव अमोनियम सल्फएद इसको जनली 21 कहा जाता है इसको लोग कितना बोलते हैं 31 बोल देते हैं ठीके बढ़ आप का शोड़ीम नाइट्रिउस्ट केल्सियुम नाइट्रिग 15 55% केल्सियम आमोनियुम नाइट्रिग विसे बहुत इंपोरेंच और किसान खाथ कैसे कहते है तो भूबाद कैन खेसान हत केल्सियम आमोनिय नैट्रिड को कहा जाता है इसे बने 360 quickly person होती हैं केल्सियम है तो यह आपको याद करने पड़ें इसके अलावा कोई दूसरा तरीका नहीं है मैंने इंप्वरेंट लिख दिया दो बार मैं वेरी वेरी और लगा रहता हूं कि बहरी वेरी इंप्वरेंट कुशन है यह आपको तीनों के नाइट विजन फॉस्फरोस पुटास तीनों की डे नहीं आरीम छली चली अब भी यह पूस्पार लिजल यह नहीं होगी जहां पर यह किसांड चाहाप बड़ा कम्पनी है जो सिंगल सुपर फोस्पीड बनाती है जिसमें 16 एच है भी पहला एक्जांपोस से डिया है सिंगल सबस्पार फोस्पेस ए sujet एक्वीच्ब लग ग्षाँपल assim containing phosphorus पहले phosphorus मैं पहले बता चुकious एंग से पर ना आप लोग है न है इंगल स्पर्फोस्पड सबस्ट जो है वह कि है लेकिन आपको त्य करना है इनकी 5-5 यादर रखना है जैसे कि सिंगल सुपर फॉस्पेड में 16 परसेंट सिंगल में 16 तो डवल में कितना हो जाएगा जब सिंगल में 16 तो डवल में कितना हो जाएगा त्रिपल कर दो सिंगल में 16 तो गलत कर दिया तो यह मान लीजिए कि आपने सरी की ना कड़वादी सर आपको पढ़ा-पढ़ा के परेशान हो गए और आपने यह अगर गलत कर दिया तो बहुत गड़ वाली बात है कैसे करना है सिंगल में 16 डवल में 32 तो आप पालेश चाले से लेकर और पालेश और रॉक फॉस्वेट बच्ची कतना है बीस से 30 परसेंट है डाई अमोनियम फॉस्वेट बीटा बोलकर सो चालेस परसेंट फॉस्वरत और इसके साफ़ता आठारा परसेंट नाइट्रोजन पाया जाता इसको दो रती लेना वैच्चे आज अब अब क्या विटा पोटास से बही सीवागा ऐसा फटलाइजर जिसने पोटास पाया रहा बीटा देख लो आइट्यल कंपणी का है यह नाम है इसका एम और पी मियूरेट और पुटास बच्चे यहां पर आपको दिख रहा हो तो देखेंगे आप पोटेशियम क्लोराइज जिसको मियूरेट और पुटास कहा जाता है यह लगाए यहां पर लगाओ यह क्या है एक तरह से खाध है तो यहां पर बिटा क्या करेंगे आप इसके चार एक्जामपल याद रखेंगे जिसे पोटेशियम क्लोराइज जिसे मिटा क्या में साथ परसेंट है उसका अलग अलग कंपनी की अलग अलग तरह के प्रोड़क्ट आते हैं जिन में परसेंटेज मापता हो जाती कम या ज्यादा हो शक्ती है क्लियर रिगा पोटेशिय तो यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर देख पा रहे होगे तो यहां पर एक सूषिना पर लाइज है इंपोर्टेड़ फटलैजर हम लोग यह करते हैं बिद्यस से इंपोर्ट करते हैं इस बात हो तो हमारे थे से मेरा पोटासिक फटलाइजर नहीं मना याता है हंदेट परसेंट पोटासिक फटलाइजर हमारे इंपूर्ट की आता है मतलब विद्रसों से मगा आया जाता है यह बास कमझ में आ रहे बच्छे चलिए क्या है नयुक्राइब क्या है या जेटल ओडासिक इसको मिस्やってना कंफॉर्ण र्क्ट खेंट प्राइमरी न्यूट्रेचर न्यूट्राइजर क्नेट के यहां पर देखेंगे यहां से आप याद करेंगे सिंपल सा परसेंट यहां से आप करेंगे बीएप्या होता है इस यह परसेंट और 56 परसेंट प्रसेंट नाम भी बूलता जारहो हूं सबसे पहला वाले इसका नाम नाम था डाइए अम्हुनियमफोस्पेट दूसरे बाले करा है तीसा विटा किया एन पीके एन पीके मतलब 12-16 विटा एन पीके यह भी एन पीके है ग्रेट ब्ल ग्रेट टू बारा वत्ति चोला हो गया यह 15-15 विए सब्सक्राइब तो याद करने का है आपको करना क्या है मैं आपको बता चुका हूं नाइट्रोजन ने फटलाइजर इनकी परसेंटेज मत्ता है यह कुश्चन बहुत भी पर्फात्ता प्रसेंटेज मत्ते इंकी परसेंटीज मत्ता वाच्वी पर्फात्ती इंकी बहुत इंपूर्स थे थे क्लास का लुए इंस बिडिए अब समझे यो समझे नाइट्रोजन वाले फटलाइजर वहते हैं यह चार तरीके होते हैं ठीक वेते शचरम जेनाशंट कि यहां पर सम्झा देते हूं थ panesi the back up कर से यहां पर आपको चार प्रखाद कर देखने ने को मिलें इसार पहला हूता ऐटा अमोनिकल परतर गहों सा ओन मोनिकल यह ए-'re- इस बता मोनिया यक तुरह दूसर अधना है को नाइट्रेड फटलाइजर कुन से उते हैं नाइट्रेड प्लाइजर के बटा चोथा अमोनियम नाइट्रेड नाइट्रेड फटलाइज्ट के और लाश्च तो तर बडा वो मैंने नाइट्रोजन वाले फटलाइजर होते हैं उनको तीन गुर्पों में लबाएट कर सकते हैं पहला अमोनिकल फटलाइजर दूसा नाइटेड फटलाइजर तीस्ता अमोनियम नाइटेड और चौथा क्या होता है icana आप सब अभी सब्स समझ में नहीं आए अभी समझी जो होती है वो सको पोदे कई सारे रूप में अपती है कुछ ऐसे फटलाइजर उत्ते यहां पर देखेंगे यहां पर देखेंगे यहां पर देखिए बटा यहां पर देखेंगे बटा देखों आमोनिय यह क्यों पर देखेंगे यहां पर देखेंगे बटा सबसे पहले अमोनिकल पॉलाइजर ने यह और बाग जिनमें nitrogen ammonia गरूप में पाई आती है Ammonical fertilizer कहलाते हैं the fertilizer in which nitrogen is found in present in the form of ammonia यहां पर देखो जब आपका विटा Ammonium nitrogen दोनों में पाए जाए तो उसे Ammonium nitrogen ग्रूप कहेंगे और जब यूरिया इस एंग्जांपल आम इस फट्राइब तो यह हमारे आज की क्लास ती यहां पर अगर आपको यहां तर देखी है तो लाइक जरूर करें अगर आपने अभी तक हमारा पेड़ नहीं खरीदा है तो पेड़ लें क्यूंगी नेक्स्ट मंडे से आपकी लाइप पर तो अभी तक जो अच्छे नहीं खरी रहें जल्दी से बटा करीद दो मंडे से हमारी लाइप क्लास स्टाट हो जाएगी तो लाइप क्लास का जो महावल होता वह काफी आप लोग के लिए होता है वहां पर तरीके से आप डिसकस कर सकते हैं और और भी नोट्स बहुत सा सारा मटेरियल कंटेंट मिलने वाला है जो यूट्यूब पर सायर नहीं मिल पाए तो अगर आप बड़ा कैपेबल हैं तो आप लाइप क्लास चुरू खरेंगे ठीक है बड़ा मिलते हैं नहीं क्लास में तब तक के लिए टेक क्यार बाए बाए